Hello to all my dear students, my name is sumit rana. बच्चों आप सभी का हमारे S R B S C classes में बहुत बहुत स्वागत है। बच्चों आज के इस लेक्चर में हम लोग यहाँ पर जो है ना लेक्चर एट लेकर के आए हैं। जैसा कि हमारा बीएससी थर्ड ईयर का पहला पेपर चल रहा है, ठीक है, और इस पहले पेपर में हम लोगों ने पैरासाइटोलॉजी को कंप्लीट कर लिया था। नेक्स्ट जो हमारा पोर्शन या टॉपिक था वो वेक्टर्स और पेस्ट के ऊपर था, that means हमारी सेकेंड यूनिट। सेकेंड यूनिट में जो पहला लेक्चर हमारा हो चुका है वो मॉस्किटो के ऊपर हो चुका है और मॉस्किटो के बारे में डिटेल में हम लोगों ने स्टडी कर लिया था, प्रीवियस लेक्चर में पढ़ लिया था। अगर अभी तक आप लोगों ने वो लेक्चर नहीं देखा है तो हमारी प्लेलिस्ट में जाकर के आप उसको देख सकते हैं, यूट्यूब पे फ्री में प्लेलिस्ट अपलोड की गई है। या अगर वहां पर भी आप नहीं ढूंढ पा रहे हैं तो हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, जहां पर आपको उसका लिंक भी मिल जाएगा और उससे रिलेटेड आपको पीडीएफ फाइल भी मिल जाएगी। जी हाँ, पीडीएफ फाइल लेने के लिए आपको हमारे S R B S C classes जो टेलीग्राम ग्रुप है उसमें ज्वाइन करना होगा, ठीक है। और वहां पर आपको फ्री में इस मॉस्किटो की पीडीएफ फाइल और इस टर्मिट की पीडीएफ फाइल प्रोवाइड कर दी जाएगी। तो अभी तक अगर आप लोगों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा लीजिए, क्योंकि जब भी मैं कोई वीडियो अपलोड यहां पर करूंगा, वैसे तो अब रेगुलर फॉर्म में यहां पर वीडियो आप लोगों के बीच में आ रही है, तो डेली जो वीडियो यहां पर डाली जाएगी उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको पहुंचेगा। तो जुड़े रहिए, बहुत सारा हम लोग यहां पर आप लोगों के सामने वीडियो कंटेंट लेकर के आने वाले हैं और बहुत सारा डिस्क्रिप्शन डिस्क्रिप्टेड हम ये कह सकते हैं लेक्चर आप लोगों के बीच में ला रहे हैं, जिससे आपके नॉलेज का तो गेन होगा ही होगा, उसके साथ साथ आप अपने एग्जाम में बहुत अच्छे से लिख भी सकते हैं। चलिए तो <clears throat> शुरू करते हैं आज का हमारा टॉपिक वेक्टर और पेस्ट के ऊपर, जिसका नाम है टर्मिट। अब देखिए टर्मिट क्या है, टर्मिट को हम लोग क्या कहते हैं, दीमक कहते हैं। वो कहते हैं ना दीमक लग गया है, है ना, दीमक लग गया है, अब धीरे धीरे पूरी लकड़ी खराब हो जाएगी। घरों में दीमक लग जाता है, दीवारों पे दीमक लग जाता है, जिससे पूरा जो है ना नींव खराब हो जाता है। नींव जो भरा होता है या जो प्लास्टर होता है वो सब खराब हो जाता है दीमक के लगने से। कागज में भी दीमक लग जाता है, है ना। तो उसी को ही हम लोग यहाँ पर आज डिस्कस करेंगे। इसका एक सेकेंड नेम है जिसको हम लोग बोलते हैं व्हाइट एंट, ठीक है। तो याद रखिएगा कि व्हाइट एंट किसे कहा जाता है, ये एक तरीके की चींटियों की प्रजाति में भी आता है, चींटियों की स्पीसीज में भी आता है, ठीक है। कौन? दीमक। और ये व्हाइट कलर का होता है तो इसलिए इसको हम लोग व्हाइट एंट कहते हैं, ठीक। अब इस लेक्चर में हम लोग टर्मिट के बारे में देखेंगे क्या क्या। तो यहां पर हम लोग इसका क्लासिफिकेशन पढ़ेंगे, इसकी हैबिट हैबिटेट देखेंगे कि इसका स्वभाव वासस्थान कैसा है, राइट, इसका सोशल ऑर्गेनाइजेशन किस तरीके से है, ये किस तरीके से एक कम्युनिटी में रह करके, कम्युनिटी कहने का मतलब क्या हुआ, हम लोगों के बीच में नहीं, कम्युनिटी कहने का मतलब हो गया कि इसी के ही एक कॉलोनी होगी, उस कॉलोनी में अलग अलग काम करने वाले ही क्या होंगे, Termites होंगे। वर्कर Termites अलग होंगे, सोल्जर्स अलग होंगे, किंग अलग होगा, क्वीन अलग होगी, इनका सबका एक अपना काम होगा, तो वो भी हम लोग देखेंगे इसका सोशल ऑर्गेनाइजेशन। Then इसके बाद में हम लोग उसकी लाइफ साइकिल के बारे में डिस्कस करेंगे, जो कि इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, दो या तीन नंबर में पूछी जाएगी, तो उसको हम लोग यहाँ पर डिस्कस करेंगे। ये हमारे दैनिक जीवन में क्या डैमेज करते हैं, ठीक है, क्या ये खराब कर देते हैं हमारे जीवन में चीजों को, तो उसके कंट्रोल के बारे में समझेंगे। That means damage जो हुआ है उसका कंट्रोल कैसे हो सकता है कि कोई चीज डैमेज ना हो, और इसको हम किस तरीके से रोक सकते हैं। ठीक है बच्चों, तो आज के इस कंप्लीट लेक्चर में, लेक्चर एट में हम लोग यहां पर Termites की कंप्लीट स्टडी मटेरियल को प्रोवाइड कर रहे हैं आप लोगों के बीच में। तो आप सभी से एक विनम्र निवेदन है कि इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा आप लोग शेयर कीजिएगा, क्योंकि आपके सर, आपके भाई इतनी मेहनत कर रहे हैं, तो आपका भी एक काम ये बनता है कि फटाक से आप शेयर कर दीजिए। ठीक है, सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, क्योंकि यहां से आपको बहुत कुछ मिलने वाला है बच्चों। चलिए स्टार्ट करते हैं। हेडिंग डाल दीजिए टर्मिट। टर्मिट को हम लोग हिंदी में कहते हैं दीमक, और इसका एक जो कॉमन नेम है जिसको हम लोग एक अन्य नाम से भी जानते हैं, जिसको हम लोग कहते हैं व्हाइट एंट। क्या कहते हैं इसको बच्चों? व्हाइट एंट, यानी कि सफेद चींटी किसे कहा जाता है? तो टर्मिट को कहा जाता है, याद रखिएगा। लिखा हुआ है it is also called as white ant. दो नंबर में इसका क्लासिफिकेशन आता है बच्चों, ठीक है, दो नंबर में इसका क्या आता है? क्लासिफिकेशन आता है। आपको क्लासिफिकेशन पता होना चाहिए। तो देखिए किंगडम, क्लासिफिकेशन करने से पहले आपको पूरा लिखना पड़ेगा। इसको सिस्टमेटिक पोजीशन भी कहते हैं। अगर क्वेश्चन आ जाए कि टर्मिट के सिस्टमेटिक पोजीशन के बारे में एक्सप्लेन कीजिए, तो ऐसा नहीं कि आप घबरा जाएं, घबराना नहीं है। क्यों? क्योंकि यहां पर सिस्टमेटिक पोजीशन कहने का मतलब ही क्लासिफिकेशन हो गया। कभी कभी कुछ बच्चे छोड़ के चले आते हैं कि सर ये तो हमने पढ़ा ही नहीं था, क्योंकि आपको पता है systematic position in the meaning of classification, right. चलिए, तो किंगडम क्या होगा? किंगडम इसका होगा एनिमेलिया। ये एनिमेलिया किंगडम के अंतर्गत इंक्लूड किया गया है, राइट। फाइलम, फाइलम इसका क्या हो जाएगा? आर्थ्रोपोडा। एनिमल में आता है, और फाइलम कौन सा है? आर्थ्रोपोडा। तो आपको पता है कि largest phylum, largest phylum of the animal kingdom तो कौन है? Phylum Arthropoda. और इसमें भी एक खास बात है, फाइलम आर्थ्रोपोडा में भी एक खास बात है कि largest class, right, largest class of the animal kingdom, तो क्लास इंसेक्टा। इंसेक्टा क्लास में बहुत सारे इंसेक्ट को रखा गया है, बहुत सारे, ठीक है, तो इसीलिए सबसे बड़ी क्लास ये मानी जाती है एनिमल किंगडम की।
आर्थ्रोपोडा जो है इसमें बहुत सारे आर्थ्रोपोड्स आते हैं, जॉइंट एनिमल्स रखे गए हैं, राइट, जॉइंट एनिमल्स रखे गए हैं। अब जॉइंट एनिमल कहने का मतलब क्या होता है? जॉइंट एनिमल जुड़े हुए एनिमल है, जॉइंटेड लेग जिनमें पाए जाते हैं या जॉइंटेड बॉडी जिनकी होती है, डिफरेंट टाइप से जुड़ी हुई आपको एकदम खंडित फॉर्म में दिखाई देगी, उन सबको हम लोग आर्थ्रोपोड्स के अंतर्गत रखते हैं, राइट। तो सबसे बड़ा जो फाइलम माना गया है वो कौन है? आर्थ्रोपोडा। और इसमें भी सबसे बड़ी क्लास कौन सी है आपकी? इंसेक्टा। ये एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आपका बन सकता है यहां से। ये दोनों इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि लार्जेस्ट लार्जेस्ट मैं अभी बता रहा हूं, आगे जब मैं क्वेश्चन सॉल्व कराऊंगा तो वहां पर भी आप लोगों से आ, मैं आगे एक सीरीज लेकर के आऊंगा जल्दी, जिसमें मैं objective type of question answers की लेकर के आने वाला हूं, जिसमें हम लोग डिस्कस करेंगे इन सभी के बारे में। तो जो लार्जेस्ट फाइलम आपका है वो कौन सा है? वो है आर्थ्रोपोडा। और जो लार्जेस्ट लार्जेस्ट क्लास है वो कौन सी है आपकी? इंसेक्टा। तो इन दोनों को याद रखिएगा। फिर उसके बाद में ऑर्डर की बात करें तो टर्मिट का जो ऑर्डर है वो है आइसोप्टेरा। क्या है? आइसोप्टेरा। आइसोप्टेरा ऑर्डर के अंतर्गत इसको इंक्लूड किया गया है। फैमिली की बात करें तो टर्मिटिडी, टर्मिट है उसके आगे ईडी लगा दो तो टर्मिटिडी, ठीक है, टर्मिटिडी क्या हो जाएगा इसका ऑर्डर। और जीनस यहां पर क्या हो जाएगा? जीनस या तो हम टर्मिट कह सकते हैं या हम क्या बोलेंगे? माइक्रो टर्मिस। क्या बोलेंगे? माइक्रो टर्मिस, या या हम क्या बोलेंगे? ओडोंटोटर्मिस, माइक्रोटर्मिस या ओडोंटोटर्मिस या टर्मिट। और स्पीसीज जो इसकी है वो कौन सी है? ओबीसी या ओबेंस। इसकी दो स्पीसीज हैं या दो स्पीसीज के नाम से जानी जाती हैं, एक तो ओबेसी और दूसरा ओबेंस, राइट। ये इसकी स्पीसीज हो गई। तो दो नंबर में दो नंबर में ये क्वेश्चन आपका पूछा जाएगा और इसको आपको लिखना है, ठीक है, दो नंबर में क्वेश्चन आ सकता है। चलिए अब हम लोग इसके हैबिट हैबिटेट के बारे में डिस्कस करते हैं। इसका स्वभाव कैसा है, इसका वासस्थान कैसा है, है ना, स्वभाव और वासस्थान के बारे में बात करते हैं। तो देखिए पहला पॉइंट यहां पर लिखा हुआ है, टर्मिट एक सोशल इंसेक्ट है। सोशल इंसेक्ट कहने का मतलब ये नहीं कि हम लोगों के साथ में रहता है, सोशल इंसेक्ट कहने का मतलब ये है कि अपने आप में ये सोशल ऑर्गेनाइजेशन के फॉर्म में रहता है, लेकिन ये हमारी चीजों को डैमेज करता है, तो इसीलिए सोशल इंसेक्ट है, जो कि एक बड़े आकार की कॉलोनी में एक साथ पाए जाते हैं। एक बहुत बड़ी इनकी कॉलोनी होगी, उसमें ये पाए जाते हैं। इनकी कॉलोनी इनकी कॉलोनी डिवीजन ऑफ लेबर के आधार पर प्रोड्यूस होती है। अब इनकी जो कॉलोनी होती है वो बनती कैसी है, तो इनके अंदर या इनकी कॉलोनी में जो आप देखेंगे कि जो डिवीजन ऑफ लेबर है, that means कहने का मतलब क्या है कि वहां पर कुछ चैम्बर होंगे, अलग अलग चैम्बर होंगे, ठीक है, उन चैम्बर्स में ये इंसेक्ट रहेंगे।
तो डिवीजन ऑफ लेबर के आधार पर क्या होती है, निर्मित होती है। नेक्स्ट पॉइंट देखिए लिखा हुआ है, टर्मिट ह्यूमन बींग्स को सबसे अधिक हानि पहुंचाने वाले इंसेक्ट में से एक है। जो टर्मिट है ना, ये ह्यूमन बींग्स को सबसे ज्यादा हार्मफुल पहुंचाते हैं, बहुत ज्यादा हार्म पहुंचाते हैं। अगर किसी के घर में दीमक लग गई तो पूरा घर चट कर जाते हैं। इसको प्रिवेंट किया जा सकता है। कैसे? इसकी अगर हम लोग क्वीन को मार दें, क्वीन को मार दें तो एग लेइंग ही नहीं होगा, और उसकी जो क्वीन है ना वो हर आधे घंटे में या कुछ ही घंटे में क्या करती है, हजारों या लाखों के रूप में अंडे देती है। तो बहुत बड़ा अमाउंट है भाई। और जब बरसात का समय आता है तब इनका तो बोलबाला हो जाता है, ऐसा लगता है कि इनका ही सीजन आ गया हो, है ना। नेक्स्ट पॉइंट देखिए लिखा हुआ है, टर्मिट का मेन फूड क्या होता है, सेलुलोज होता है, ठीक है। तो सेलुलोज रिच जो मटेरियल्स होंगे, ठीक है, जैसे कि सेलुलोज सबसे ज्यादा कहां मिलेगा आपको, तो सेलुलोज सबसे ज्यादा लकड़ी में मिलता है, तो लकड़ी को ही सबसे ज्यादा ये क्या करता है, हार्म पहुंचाता है, है ना। तो टर्मिट का मेन फूड क्या होता है, सेलुलोज रिच मटेरियल होता है। इसलिए टर्मिट लकड़ी तथा लकड़ी से बनी वस्तुओं पर अटैक करके उन्हें नष्ट कर देता है, ठीक है। लकड़ी में भी मतलब आप देखेंगे कि कोई प्लांट अगर ग्रो किया हुआ है तो उसमें भी लग जाती है दीमक, है ना। और धीरे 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 अब जब दीमक उसमें लगेगी तो कैसे, तो सबसे पहले उसकी जो बार्क होगी, छाल होगी, उसको खा जाएगा। फिर धीरे धीरे अंदर पेनिट्रेट करेगा, अंदर जाकर के वो फ्लोएम को खाना शुरू करेगा, फ्लोएम को खा करके वो सीधे सीधे कहां पहुंच जाएगा, जाइलम को फिर नष्ट करना शुरू करता है, और जाइलम को नष्ट कर दिया, फिर बीच में आता है पिथ, उसको भी खा जाता है। तो धीरे धीरे अगर देखा जाए जो पिथ वाला पोर्शन है उस पूरे पिथ को चट कर जाता है, जिस कारण एक ट्री के अंदर आप देखेंगे क्या हो जाता है, हॉलो कैविटी हो जाती है, खोखली गुहा हो जाती है। और वो गुहा किसके कारण होती है, इसी टर्मिट के कारण होती है, ठीक, इसी दीमक के कारण होती है। आगे देखिए लिखा हुआ है, कुछ टर्मिट की स्पीसीज क्रॉप प्लांट्स को भी हानि पहुंचाती हैं, ठीक है। अब जाहिर सी बात है कि कुछ हमारा जो क्रॉप्स हैं, क्रॉप यील्डिंग प्लांट्स हैं, राइट, जो हमारी फसल है, उसको भी कुछ जो टर्मिट्स होते हैं वो बहुत ज्यादा हानि पहुंचाते हैं, उनको नष्ट कर देते हैं, जिससे इकोनॉमिकल हानि होती है। इससे हमें क्या होती है, इकोनॉमिकल फॉर्म में क्या हो जाएगी, बहुत ज्यादा हार्म पहुंचेगा। अब हम बात करेंगे social organisation in termite colony. एक टर्मिट कॉलोनी का जो सोशल ऑर्गेनाइजेशन है वो किस तरीके से यहां पर बना हुआ है, तो social organisation in termite colonies. तो पहला पॉइंट देखिए यहां पर लिखा हुआ है, टर्मिट एक प्रकार का सोशल इंसेक्ट होता है। टर्मिट क्या होता है, एक प्रकार का सोशल इंसेक्ट होता है, याद रखिएगा, एक सोशली इंसेक्ट माना गया है, जिनकी कॉलोनी में एक स्पेशल टाइप का सोशल ऑर्गेनाइजेशन पाया जाता है या होता है। इनकी कॉलोनी में एक स्पेशल टाइप का सोशल ऑर्गेनाइजेशन पाया जाएगा, ठीक है।
नेक्स्ट पॉइंट, टर्मिट कॉलोनी में डिवीजन ऑफ लेबर के आधार पर इसमें डिफरेंट कास्ट यानी प्रभेद प्रोड्यूस होते हैं। तो टर्मिट की जो कॉलोनी है इसमें डिवीजन ऑफ लेबर के आधार पर आप जब देखेंगे तो बहुत डिफरेंट टाइप की है, बहुत सारी कास्ट पाई जाएंगी, प्रभेद पाए। कास्ट मतलब यहाँ पर कास्टिज्म से नहीं है, कास्ट कहने का मतलब है कि यहाँ पर बहुत सारा प्रभेद डिवीजन पाया जाएगा, लेबर ऑफ डिवीजन होगा, ठीक है, प्रोड्यूस होते हैं। टर्मिट कॉलोनी की कास्ट को मुख्यतः रिप्रोडक्टिव कास्ट व स्टेराइल कास्ट के रूप में क्या किया गया है, क्लासिफाइड किया गया है। तो टर्मिट की जो कॉलोनी है उसमें जब आप उसको प्रभेद करेंगे तो एक तो रिप्रोडक्टिव कास्ट हो जाएगी, दूसरी आपकी कौन सी कास्ट यहां पर बोली जाएगी, स्टेराइल कास्ट, जहां पर फर्टिलाइजेशन नहीं होगा। रिप्रोडक्टिव कास्ट कहने का मतलब वहां पर फर्टिलाइजेशन का ही प्रोसेस होगा, that means king queen वहां पर रहेंगे। बाकी स्टेराइल कास्ट में सोल्जर वर्कर रहेंगे, ठीक है, ये काम करेंगे और प्रोटेक्ट करेंगे, सीधी बात है। अब रिप्रोडक्टिव कास्ट की बात करें तो देखिए रिप्रोडक्टिव कास्ट क्या है। पहला पॉइंट देखिए लिखा हुआ है, टर्मिट कॉलोनी के वह सदस्य जो मुख्यतः रिप्रोडक्टिव कास्ट में सहायता करते हैं उन्हें रिप्रोडक्टिव कास्ट के रूप में क्लासिफाई किया जाता है। That means ऐसे टर्मिट जो रिप्रोडक्शन में सहायता करेंगे, सीधी बात है, ऐसे टर्मिट जो रिप्रोडक्शन में सहायता करते हैं उनको हम लोग रिप्रोडक्टिव कास्ट के रूप में क्लासिफाइड कर देते हैं। नेक्स्ट पॉइंट, यह टर्मिट कॉलोनी की मेन कास्ट होती है। ये जो टर्मिट कॉलोनी है इसकी ये मेन कास्ट होती है जिसमें मुख्यतः चार प्रकार के सदस्य रहते हैं और इस कॉलोनी में मेनली फोर टाइप्स के क्या पाए जाएंगे, मेंबर्स पाए जाते हैं। जैसे नंबर एक, इसमें किंग मिलेगा, नंबर दो क्वीन होगी, तो किंग क्वीन का तो होना अति आवश्यक है। नंबर तीन कोलोनाइजिंग एडल्ट और नंबर चार कंप्लीमेंट्री कास्ट। इसमें कोलोनाइजिंग एडल्ट भी पाया जाता है, कोलोनाइजिंग एडल्ट और कंप्लीमेंट्री कास्ट। अब देखो किंग क्वीन का जो नाता है वो तो सभी जानते हैं, किंग फर्टिलाइज करेगी क्वीन को, क्वीन अंडे देगी। तो जो किंग है और जो क्वीन है ये बनते कैसे हैं? तो कोलोनाइजिंग एडल्ट और कंप्लीमेंट्री एडल्ट, कंप्लीमेंट्री कास्ट, यहीं से किंग और क्वीन का क्या होता है, फॉर्मेशन होता है। तो फटाफट पहले हम किंग के बारे में समझते हैं। चलो भाई राजा साहब अपने बारे में बताओ। तो कहता है प्रत्येक टर्मिट कॉलोनी में केवल एक किंग होता है, ठीक है, और प्रत्येक टर्मिट कॉलोनी में केवल एक क्वीन भी होगी। तो एक कॉलोनी को चलाने के लिए, एक कॉलोनी को प्रेफर करने के लिए या उसको सुचारू रूप से चलाने के लिए एक राजा की आवश्यकता होती है। उसी प्रकार यहां पर भी मतलब एक लीडर की आवश्यकता होती है। जैसे क्लासरूम में एक मॉनिटर बनाया जाता ना, एक लीडर बना दिया गया कि क्लास में जितनी भी एक्टिविटी होंगी आप ध्यान देंगे और आप ध्यान देकर के आप क्या करेंगे, आ, सूचना पहुंचाएंगे हमको, ठीक है। तो वहां पर आपके ऊपर भी एक बंदा है, तो आप मॉनिटर बनाए गए हैं उस क्लास के, तो उस क्लास के आप किंग हो गए, मान लो आप राजा हो उस क्लास के, ठीक है। लेकिन जिम्मेदारी होती है आपके ऊपर क्या कि बच्चे शोर ना करें, ये आपकी जिम्मेदारी है। अगर कर रहे हैं आपकी बात नहीं मानने तो उसका नाम नोट करके आप प्रिंसिपल सर को देते हैं जाकर के, या अपने सर को बताते हैं जाकर के कि सर ये वाला बच्चा मैं मना कर रहा था, नहीं मानना था, आपने पावर दी, फिर भी ये पावर का गलत इस्तेमाल या फिर भी ये पावर का उल्लंघन कर रहा था।
है ना, तो फिर उसकी पिटाई होती है या उसको रेस्टिकेट कर दिया जाता है या क्लास के बाहर खड़ा कर दिया जाता है या पेरेंट्स को बुलाया जाता है। बिल्कुल वही, बिल्कुल उसी तरीके से यहां पर भी इसकी कॉलोनी में होगा। तो किंग जो होगा, किंग जो होगा वो सिर्फ और सिर्फ इसका काम होता है क्वीन को फर्टिलाइज करना, ठीक है, और क्वीन का काम होगा कि एग लेइंग करना, राइट। अब देखिए लिखा हुआ है किंग, तो प्रत्येक टर्मिट कॉलोनी में केवल एक किंग होता है, जो कि कैसे बनता है, जो कि अनफर्टिलाइज्ड एग से पार्थेनोजेनेसिस के द्वारा डेवलप होता है। याद रखिएगा, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है यहाँ पे। अनफर्टिलाइज्ड एग that means उसको फर्टिलाइज नहीं किया गया। जब वो फर्टिलाइज नहीं होगा, जब वो फर्टिलाइज्ड नहीं होगा तो बनेगा कैसे, तो बनेगा पार्थेनोजेनेसिस प्रोसेस के थ्रू। जैसे कि प्लांट्स में आप देखते हैं क्या कि अगर किसी प्लांट में फ्रूट आ रहा है और उसके आसपास कोई भी दूसरा प्लांट नहीं है तो उसमें फिर भी फ्रूट आता है। कुछ ऐसे प्लांट्स है, फॉर एग्जांपल आप बहुत सारा अमरूद ले लीजिए, है ना, गुआवा हो गया, नींबू हो गया, इनमें फ्रूट आता है। मैंगो, मैंगो में तो फिलहाल पॉलिनेशन हो गई होगा, और नहीं भी होता है तो फिर वहां पर नहीं होगा। तो कुछ ऐसे प्लांट्स हैं जो पार्थेनोजेनेसिस प्रोसेस के थ्रू क्या करते हैं, फ्रूट का फॉर्मेशन करते हैं। तो उसी तरीके से यहां पर भी है, लेकिन वो फ्रूट फर्टाइल नहीं होता। उसी तरीके से यहां पर भी है कि अनफर्टिलाइज्ड एग से जो अनफर्टिलाइज्ड एग होगा उसी के अंदर डेवलपमेंट हो जाएगा और वो किंग के रूप में चेंज हो जाएगा। किंग कॉलोनी के रॉयल चैम्बर में रहता है, ये खास बात भाई, जो किंग है तो वो तो रॉयल हो गया ना, रॉयल्टी दिखाएगा, और उसकी किस्मत इतनी अच्छी होती है कि वो रॉयल चैम्बर में रहता है और वहां पर उसको कोई काम नहीं करना पड़ता, सिर्फ खाता है, ठीक है। तथा रॉयल जेली को अपने फूड के रूप में अपने फूड के रूप में ऑब्टेन करता है। वहां की जो रॉयल जेली जो वर्कर्स ला करके इकट्ठा कर रहे बेचारे, उसी को ही वो खाता है मजे से। नेक्स्ट पॉइंट, सामान्यतः कॉलोनी की कॉलोनी की क्वीन में या कॉलोनी की क्वीन के कंपैरिजन में किंग का लाइफ स्पैन छोटा होता है, ठीक है। अगर सामान्य रूप से देखा जाए तो किंग की जो लाइफ स्पैन होती है, किंग का जो जीवन काल होता है वो क्वीन से छोटा होता है, कम होता है, जल्दी मर जाता है। एवं किंग के कॉलोनी में डेड कर जाने पर, अगर मान लो किंग खत्म हो गया तो किंग खत्म हो जाएगा तो भाई काम थोड़ी ना चलेगा, क्वीन विधवा हो जाएगी, तो उसको सहारा देने के लिए दूसरा किंग बन जाता है, ठीक है। तो एक किंग के कॉलोनी में डेड कर जाने पर कोलोनाइजिंग एडल्ट, जो कोलोनाइजिंग एडल्ट है और जो कंप्लीमेंट्री कास्ट है, इनमें से कोई एक सदस्य किंग के रूप में डेवलप होता है। वो कहेगा अब मैं जिम्मेदारी संभालूंगा, या तो वो कोलोनाइजिंग एडल्ट होगा या तो वो कंप्लीमेंट्री कास्ट का कोई एक सदस्य क्या कर जाएगा, किंग बन जाएगा।
अब क्वीन की बात करें तो प्रत्येक टर्मिट कॉलोनी में केवल एक ही क्वीन होती है जो कोलोनाइजिंग एडल्ट जो colonising adult and complementary caste में से डेवलप होती है, ठीक है। यह भी रॉयल चैम्बर में रहती है जिसका मेन काम एग लेइंग करना होता है। जिसका मेन काम क्या होता है? अंडे देना होता है। किंग से फर्टिलाइज कराएगी, फर्टिलाइजेशन करेगी, ठीक है, और अंडे देगी जाकर के, और रॉयल जेली खाएगी, रॉयल चैम्बर में किंग के साथ रहेगी, ठीक है। नेक्स्ट वन देखिए लिखा हुआ है टर्मिट क्वीन का लाइफ स्पैन लगभग पांच से दस साल का होता है। बाप रे, यानी एक कॉलोनी के अंदर एक अगर क्वीन है तो पांच से दस साल तक वो जिएगी, और पांच से दस साल तक ब्रीडिंग सीजन में यह क्वीन चौबीस घंटे में सत्तर हजार से लेकर के अस्सी हजार तक अंडे देती है। तो देखिए लिखा हुआ है अपने ब्रीडिंग सीजन में, जब इसका ब्रीडिंग सीजन होता है तब यह क्वीन प्रत्येक चौबीस घंटे में प्रत्येक चौबीस घंटे में सत्तर हजार से लेकर के अस्सी हजार तक एग प्रोड्यूस करती है। Seventy thousand to eighty thousand only twenty four hours, मतलब चौबीस घंटे में ही ये सत्तर हजार से अस्सी हजार तक क्या कर रही है? अंडे लेइंग कर रही है, अंडे प्रोड्यूस कर रही है, दे रही है। आहा, अब इतना सारा टर्मिट, खतरनाक, ठीक है। अतः अपनी कंप्लीट लाइफ साइकिल में एक क्वीन कई लाख अंडे देती है। अपनी पूरी कंप्लीट लाइफ साइकिल में ये एक क्वीन जो होगी वो कई लाख, कई हजारों, कई लाखों तक अंडे दे सकती है। अब थर्ड जो यहां पर एडल्ट है जिसका नाम है कोलोनाइजिंग एडल्ट रिप्रोडक्टिव कास्ट के अंदर, उसका क्या मतलब है? तो देखिए लिखा हुआ है किसी टर्मिट कॉलोनी में पाए जाने वाले विंग्ड मेल, यानी कि जो जिनके विंग होते हैं, आपने देखा होगा बरसात के समय में जब पानी बरस जाता है उसके बाद में कुछ एंट आती हैं, कुछ चींटे उड़ने वाले होते हैं, कुछ अलग प्रकार की, आपने देखा होगा कि टर्मिट टाइप, वो टर्मिट ही होता है एक्चुअल में, ठीक है। तो वो इंसेक्ट उड़ के आते हैं, खाना बनाने से पहले कहते हैं जल्दी जल्दी खाना बना लो नहीं तो कीड़े गिरने लगेंगे, तो वो उड़ के आते हैं। फिर सुबह तक आप देखते हैं कि वो अपने जो विंग्स हैं उनको हटा देते हैं, उनको डिकम्पोज कर देते हैं, उनको डिस्ट्रॉय कर देते हैं अपने बॉडी से, और फिर वो कहीं जाकर के घुस जाते हैं, ठीक है, कहीं घुस जाते हैं, फिर वहां पर वो अपना काम करना शुरू करते हैं। तो खतरनाक चीज है कि किसी टर्मिट कॉलोनी में पाए जाने वाले विंग्ड मेल व फीमेल सदस्य कोलोनाइजिंग एडल्ट कहलाते हैं, ठीक है। तो किसी टर्मिट कॉलोनी में पाए जाने वाले विंग्ड मेल व फीमेल सदस्य कोलोनाइजिंग एडल्ट कहलाते हैं, ठीक है। यह एडल्ट रेनी सीजन में मोर नंबर में ग्रोथ करते हैं, ये बहुत ज्यादा नंबर में ग्रोथ करते हैं अपने एक सीजन है रेनी डेज में, ठीक है, बरसात के समय में।
कोलोनाइजिंग एडल्ट आपस में फर्टिलाइजेशन करके नए सदस्य को प्रोड्यूस करते हैं। जो कोलोनाइजिंग सदस्य होते हैं ये आपस में ही क्या करेंगे, फर्टिलाइजेशन करेंगे। कोलोनाइजिंग एडल्ट जो होंगे वो आपस में ही फर्टिलाइजेशन की प्रोसेस करेंगे और फर्टिलाइजेशन करके एक नए सदस्य को क्या करते हैं बच्चों, प्रोड्यूस कर देते हैं। ठीक, एक नए सदस्य को प्रोड्यूस करते हैं जो कि क्या करता है, न्यू कॉलोनी का फॉर्मेशन कर सकते हैं। जो कि ये सदस्य जो भी प्रोड्यूस होंगे एक नए कॉलोनी का निर्माण कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि उन्हीं से ही क्वीन, उन्हीं से ही किंग बनेगा, तो वो बना सकते हैं। अब देखिए कंप्लीमेंट्री कास्ट क्या है, उसमें जो सदस्य रह रहे हैं उनका क्या कहना है। तो कहते हैं देखो टर्मिट कॉलोनी में या टर्मिट कॉलोनी के या सदस्य भी मेल व फीमेल मेंबर्स के रूप में डेवलप होते हैं, ठीक है, तथा जरूरत पड़ने पर यह सदस्य भी किंग व क्वीन में डेवलप हो सकते हैं। तो कंप्लीमेंट्री कंप्लीमेंट्री कास्ट कहने का मतलब हो गया कि ठीक है भाई, अगर हम यहां पर आप देखेंगे कि अगर मान लो अगर मान लो कोलोनाइजिंग एडल्ट कोलोनाइजिंग एडल्ट नहीं रहे तो आप किंग या क्वीन बना सकते हैं या आप बन सकते हैं। कोई लोग एक कॉलोनी को तो चलाना है तो कंप्लीमेंट्री फॉर्म में तो रखना ही पड़ता है, एक बैकअप फॉर्म तो रखना ही पड़ता है। तो उसके बाद में सेकंड हमारा जो यहां पर कास्ट है वो है स्टेराइल कास्ट। ये देखिए क्या कह रही है, तो देखिए लिखा हुआ टर्मिट कॉलोनी के या सदस्य रिप्रोडक्शन में भाग नहीं लेते। ठीक है, टर्मिट कॉलोनी के स्टेराइल जो कास्ट में पाए जाने वाले सदस्य होते हैं ये रिप्रोडक्शन में भाग नहीं लेते हैं, लेकिन इसके अलावा यह सदस्य यह सदस्य अन्य कार्यों को परफॉर्म करते हैं। ठीक है, अन्य फंक्शंस को परफॉर्म करते हैं। जैसे इन सदस्यों में इन सदस्यों में मुख्यतः अब अन्य कार्य कौन कौन से होंगे, तो उन कार्य को जैसे कि काम करना, कॉलोनी का कॉलोनी के अंदर बहुत सारा काम होगा है ना, तो उसको करना, कॉलोनी की देखरेख रखना, प्रोटेक्शन करना, तो ये काम है। उसके आधार पे क्या होगा, तो इन सदस्यों में मुख्यतः वर्कर व सोल्जर को इंक्लूड किया गया है। देखो वर्कर की बात करते हैं, इनका काम काम करना काम करना काम करना होता है। देखिए लिखा हुआ है टर्मिट कॉलोनी के यह सदस्य फर्टिलाइज्ड एग के द्वारा डेवलप होते हैं। ये सदस्य फर्टिलाइज्ड एग के द्वारा डेवलप होंगे, तो जाहिर सी बात है कि किंग बनने के लिए किंग बनने के लिए अनफर्टिलाइज्ड एग होना जरूरी है, लेकिन ये तो फर्टिलाइज कर दिए गए हैं। जब ये फर्टिलाइज कर दिए गए हैं तो ये काम करेंगे, है ना। तो टर्मिट कॉलोनी के यह सदस्य फर्टिलाइज्ड एग के द्वारा डेवलप होते हैं। इनमें अत्यधिक स्ट्रॉन्ग मैंडिबल पाया जाता है, ठीक है, जिसके कारण यह वुडन सब्सटेंस को अत्यधिक हानि पहुंचाते हैं। अब मैंडिबल मैंडिबल मतलब इनके आगे का जो पोर्शन है, माउथ में एक मैंडिबल पाया जाएगा, ठीक है, डंक रूप हम कह सकते हैं, स्टिंग नहीं बोलेंगे इसको, मैंडिबल एक तरीके की हम ये कह सकते हैं होमोलोगस टू टीथ, टीथ के होमोलोगस, ये कुतरने का काम करता है। मैंडिबल क्या करता है, कुतरने का काम करता है, राइट। और दांत भी कुतरने का ही काम करता है, लिप्स थोड़ी ना करते हैं।
तो हानि पहुंचाता है किसको, वुडन सब्सटेंस को। टर्मिट के द्वारा वुड को वुड को हानि पहुंचाने वाली या वुड को पहुंचाई जाने वाली हानि मुख्यतः वर्कर द्वारा होती है। अब आप देखेंगे कि किसी लकड़ी में यदि टर्मिट लगा है या दीमक लगा है तो उसको जो हानि पहुंचाएगा, ठीक है, लग गया तो उसको कुतरेगा धीरे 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 धीरे, वहां पर आप देखेंगे वो धीरे धीरे डिस्ट्रॉय हो रही होगी लकड़ी। अब जब लकड़ी डिस्ट्रॉय हो रही होगी तो उसमें जो मुख्य रूप से हानि पहुंचा रहा है वो कौन है, वो वर्कर है, याद रखिएगा। Second, soldier. Soldier का काम ही हो गया प्रोटेक्शन करना। तो देखिए लिखा हुआ है टर्मिट कॉलोनी के यह सदस्य मुख्य रूप से अनफर्टिलाइज्ड एग से पार्थेनोजेनेसिस के द्वारा डेवलप होते हैं। यह लार्ज साइज हेड व सिकल शेप मैंडिबल वाले होते हैं। इनका हेड बहुत बड़ा होता है और सिकल शेप सिकल शेप का क्या होता है, यहां पर क्या पाया जाएगा, सिकल शेप का मैंडिबल पाया जाएगा, जिसे किसी को भी ये पकड़ेंगे तो उसको मार ही डालते हैं। ठीक है, मैंडिबल वाले मेंबर्स होते हैं जिनका मेन फंक्शन कॉलोनी को केवल कॉलोनी को केवल प्रोटेक्शन देना होता है। अब जैसे यहां पर देखो, यहां पर टर्मिट्स के कुछ स्ट्रक्चर्स बनाए गए जिसमें आप देख रहे हैं छोटा सा छुटकू सा है ना, ये ये वर्कर है, इसके पास ये देखो मैंडिबल पाया जा रहा है। और ये क्या है, सोल्जर। ये क्या है, सोल्जर। इसके पास में ये देखो सिकल शेप मैंडिबल पाया जा रहा है, राइट। तो ये दोनों क्या हो गए, ये दोनों हो गए स्टेराइल कास्ट में रहने वाले, स्टेराइल कास्ट कास्ट में रहने वाले सदस्य टर्मिट की, ठीक है। और यहां पर यहां पर आप देखेंगे तो ये जो तीनों हैं, ये जो तीनों हैं, ये फर्टिलाइज्ड, ये रिप्रोडक्टिव कास्ट में पाए जाने वाले सदस्य हैं। कहां पर, रिप्रोडक्टिव कास्ट में पाए जाने वाले सदस्य, जैसे विंग्ड रिप्रोडक्टिव मेल है ना, विंग्ड रिप्रोडक्टिव मेल और फीमेल दोनों में से कोई एक हो सकता है। यहां पर ये क्वीन है, ये किंग है, इसी में से यही जो विंग्ड रिप्रोडक्टिव मेल या फीमेल होगी या क्वीन मेल और फीमेल सदस्य होगा टर्मिट का, यही अपने विंग्स को त्याग करके किसमें चेंज हो जाएगी, क्वीन में या किंग में, ठीक है। तो इस तरीके से बेटा हमने यहां पर टर्मिट के सोशल ऑर्गेनाइजेशन के बारे में समझ लिया। बहुत इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है इसके ऊपर, राइट। चलिए नेक्स्ट देखिए, अब जो हमारा पॉइंट है या अब जो हमारा टॉपिक है वो है इसकी लाइफ साइकिल के ऊपर। तो लाइफ साइकिल ऑफ टर्मिट बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, लाइफ साइकिल ऑफ Termites. तो टर्मिट का जीवन चक्र किस तरीके से चलता है, तो पहला पॉइंट देखिए लिखा हुआ है, termite colony या टर्मिट कॉलोनी सामान्यतः मॉइस्ट प्लेस पर प्रोड्यूस होती है, यानी कि जो टर्मिट की कॉलोनी है वो सामान्य रूप से मॉइस्ट प्लेसेस यानी कि जहां पर नम स्थान होंगे वहां पर निर्मित होती, पहली बात। दूसरी बात, colonising adult colony, colonising adult colony formation में सहायता करते हैं। जो कोलोनाइजिंग एडल्ट होते हैं ये कॉलोनी का जो टर्मिट की कॉलोनी है उसको निर्माण, उसको फॉर्म करने में, उसको प्रोड्यूस करने में सहायता करते हैं। कौन? कोलोनाइजिंग एडल्ट, ठीक है। कोलोनाइजिंग एडल्ट क्या करेंगे? टर्मिट की कॉलोनी का निर्माण करने में सहायता करते हैं। कॉलोनी के स्टेब्लिश होने के बाद, जैसे ही कॉलोनी बन जाएगी उसके बाद कोलोनाइजिंग एडल्ट में से कोई एक फीमेल सदस्य क्वीन के रूप में फंक्शन करने लगती है। तो कोलोनाइजिंग एडल्ट में से ही कोई एक फीमेल क्या करेगी, क्वीन बन जाएगी और वो काम करना शुरू कर देगी, अंडे देना शुरू कर देती है। इसके द्वारा बहुत ज्यादा अमाउंट में एग लेइंग की जाती है, ठीक, बहुत ज्यादा अमाउंट में एग प्रोड्यूस किया जाता है, लाखों के रूप में, ठीक है। नेक्स्ट वन देखिए लिखा हुआ है टर्मिट एग का इंक्यूबेशन पीरियड लगभग सात दिन का होता है, याद रखिएगा। यानी कि जो टर्मिट का जो एक एग है उसका जो इंक्यूबेशन यानी कि जो काल है, जीवन काल, या हम ये कह सकते हैं उसका जो परिपक्वन अवस्था है, परिपक्वन काल है काल है वो कितने दिन का होता है? सात दिन का होता है। और प्रत्येक एग के हैचिंग के बाद वर्कर व सोल्जर प्रोड्यूस होते हैं, ठीक है। तो हर एक एग जो यहां पर हैच करेगा उससे वर्कर और सोल्जर निकलते हैं। सामान्यतः वर्कर फर्टिलाइज्ड एग के द्वारा तथा सोल्जर अनफर्टिलाइज्ड एग के द्वारा डेवलप होते हैं। जैसा मैंने बताया कि जो सोल्जर होंगे वो अनफर्टिलाइज्ड एग के द्वारा और वर्कर जो होंगे फर्टिलाइज्ड एग के द्वारा निर्मित होते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, कंफ्यूजन यहीं पे होता है, लेकिन दिमाग में बिठा लो, अपने अपने दिमाग में बिठा लो कि अगर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में पूछा गया कि वर्कर टर्मिट किससे निर्मित होता है, कौन से एग से निर्मित होता है, फर्टिलाइज्ड एग या अनफर्टिलाइज्ड एग, तो याद रखना वर्कर वर्कर टर्मिट हमेशा फर्टिलाइज्ड एग से प्रोड्यूस होता है। और वहीं पर सोल्जर टर्मिट की बात करें तो यह हमेशा अनफर्टिलाइज्ड एग से प्रोड्यूस होता है, ठीक है, डेवलप होता है। एटमॉस्फेरिक कंडीशन के अकॉर्डिंग एग हैचिंग और इससे प्रोड्यूस होने वाले नए सदस्य का डेवलपमेंट आदि का complete process almost six month में होता है। तो इसका जो डेवलपमेंट है या और भी जो इसके प्रोसेस हैं वो कंप्लीटली कंप्लीटली या हम ये कह सकते हैं कि एक अमाउंट ले लेते हैं, एक टाइम पीरियड ले लेते हैं, एक टाइम पीरियड है इसका छह महीने, तो छह महीने के अंदर अंदर एक कंप्लीट कॉलोनी का फॉर्मेशन हो जाएगा, एक नए सदस्य का कंप्लीट डेवलपमेंट हो जाता है, ठीक है।
टर्मिट क्वीन में या टर्मिट क्वीन अपने पांच से दस साल के लाइफ स्पैन में कई लाख अंडों को देती है, ठीक है, बहुत सारे अंडों को देती है। क्वीन के एक्सट्रीमली हाई रिप्रोडक्शन रेट के कारण, यानी कि जो टर्मिट की क्वीन है उसके अंदर बहुत ज्यादा ये पावर पाई जा रही है, किसको, एग लेइंग करने की, ठीक है। एग लेइंग करने के कारण टर्मिट कॉलोनी के सदस्य की संख्या में अत्यधिक तेजी के साथ ग्रोथ होती है एवं नंबर ज्यादा बढ़ जाने पर या नई कॉलोनी को भी प्रोड्यूस करती है। अगर मान लो एक कॉलोनी के अंदर बहुत ज्यादा टर्मिट हो गए तो कुछ टर्मिट के सदस्य वहां से हट जाएंगे और हटने के बाद में सीधे जाएंगे कहां, सीधे जाएंगे नई जगह पर और वहां पर अपनी एक नई कॉलोनी को निर्मित कर देते हैं। जैसे कि यहां पर देखिए लाइफ साइकिल बना हुआ है कि एक किंग और क्वीन, एक किंग और क्वीन आपस में फर्टिलाइज किए, किंग भले ही बाद में डेड कर जाए कोई फर्क नहीं पड़ता है, दूसरा किंग आ जाएगा। और क्वीन जो है वो पांच से दस सालों में बहुत सारे अंडों को देती है, ठीक, बहुत सारे अंडों को देती है, करीबन एक चौबीस घंटे में या एक दिन में, हम ये कह सकते हैं एक दिन में या चौबीस घंटों में करीबन सत्तर से अस्सी हजार अंडे देती है, ठीक है। और इस एग से क्या बनता है, एक छोटा सा नन्हा सा पिदकी बनता है, निम्फ बनता है जिसको हम लोग कहते हैं। और ये निम्फ तीन चीजें बन सकता है, इन इस निम्फ से तीन चीजें बन सकती हैं, या तो वर्कर टर्मिट बनेगा, या तो सोल्जर बन सकता है, या रिप्रोडक्टिव टर्मिट बन सकता है, ठीक है, रिप्रोडक्टिव टर्मिट बन सकता है। रिप्रोडक्टिव टर्मिट में सबसे पहले क्या आएगा, विंग आएगा, ये विंग रिप्रोडक्टिव हो जाएगा। और ये विंग्ड रिप्रोडक्टिव जो टर्मिट होगा ये अपने विंग्ड को ये अपने विंग्ड को डिलीट कर देता है, ठीक है, डिलीट रिप्रोडक्टिव विंग्ड, राइट। और डिलीट करने के बाद में या किंग में भी चेंज हो सकता है और क्वीन में भी बदल सकता है। तो यही जो रिप्रोडक्टिव, ये जो विंग्ड, देखो मैंने ऊपर बताया था आप लोगों को कि जो विंग्ड रिप्रोडक्टिव होता है यही क्या होता है, यही अपने विंग्स को हटाने के बाद में किंग और क्वीन में चेंज हो सकता है, राइट। तो इस तरीके से बच्चों ये इसकी लाइफ साइकिल के बारे में हम लोगों ने बात कर ली। यहां तक सभी को समझ में आया? यहां तक आ गया ना समझ में? चलो अब हम लोग इसके डैमेज के बारे में बात करेंगे। तो damage cause by termite, termites के द्वारा जो डैमेज हो रहा है है ना, या क्या कारण हो सकता है। तो डैमेज कॉज बाय टर्मिट पहला पॉइंट देखो लिखा हुआ है, डैमेज कॉज बाय टर्मिट। तो टर्मिट कॉलोनी के आल सदस्य, टर्मिट कॉलोनी के आल सदस्य cellulose rich material, cellulose rich materials का फीडिंग करते हैं, ठीक है। इसलिए टर्मिट्स का मेन फूड, इसलिए टर्मिट का मुख्य जो भोजन होगा, मेन फूड जो होगा वो क्या होगा, वुड एंड वुडी सब्सटेंस होता है, लकड़ी और लकड़ी से बने पदार्थ, ठीक है, या सब्सटेंस का होता है, जिन पर यह अटैक करके अपने फूड को प्राप्त करते हैं, जिन पे ये अटैक करेंगे और अपने भोजन को क्या करेंगे, प्राप्त करेंगे। नेक्स्ट वन देखिए लिखा हुआ है, टर्मिट की एलिमेंट्री कैनाल में, टर्मिट की एलिमेंट्री कैनाल में पाए जाने वाले पाए जाने वाले स्पेशल प्रोटोजोन्स व बैक्टीरिया के द्वारा सेक्रेट एंजाइम। अब टर्मिट की जो एलिमेंट्री कैनाल है उसमें कुछ बैक्टीरिया और कुछ प्रोटोजोन्स पाए जा रहे होंगे स्पेशल टाइप के, इनके द्वारा एक एंजाइम सेक्रेट हो रहा है और इस एंजाइम से इस वुड में पाए जाने वाले, इस लकड़ी में पाए जाने वाले सेलुलोज का क्या होता है, डाइजेशन होता है, ठीक है। वुड को डैमेज करने के अलावा, अब ऐसा नहीं लकड़ी को डैमेज करने के अलावा उसका कोई काम नहीं, तो वुड को डैमेज करने के अलावा टर्मिट कुछ कुछ क्रॉप को, फॉर एग्जांपल शुगर केन, ठीक है, मैंगो ट्री, कोकोनट, कॉफी आदि के स्टेम व रूट को भी डैमेज करता है। इस टाइप के क्रॉप प्लांट्स में यह टर्मिट सबसे पहले क्या करेगा, इसके स्टेम के बार्क व फिर कॉर्टेक्स को खाएगा, ठीक है, डैमेज डैमेज करता है, और फाइनली पिथ को डैमेज करके स्टेम वुड को स्टेम वुड को कंप्लीट हॉलो, that means खोखला कर देता है। तो स्टेम का जो वुड है वो कंप्लीटली हॉलो हो जाता है इसके कारण। तो ये तो इसका डैमेज हो गया। अब इसको हम कंट्रोल कैसे करेंगे, तो प्रिवेंशन एंड it's control, है ना। तो पहला पॉइंट देखिए लिखा हुआ है, टर्मिट को कंट्रोल करने का मोस्ट इफेक्टिव मेथड कॉलोनी की क्वीन को नष्ट करना होता है। जाओ उसकी कॉलोनी में, ढूंढ निकालो क्वीन को और मार दो, पूरी की पूरी कॉलोनी तहस नहस हो जाएगी। तो क्योंकि कॉलोनी अब जब क्वीन जब तक बनेगी तब तक टाइम हो जाएगा, है ना। अन्य वर्कर्स या जो सोल्जर्स हैं बिना क्वीन के अधूरे हैं, तो डेथ कर जाएंगे, धीरे धीरे कॉलोनी उनकी नष्ट हो जाएगी, है ना, जिसके कारण एग प्रोडक्शन रुक जाता है और कॉलोनी की पॉपुलेशन भी रुक जाती है। पॉपुलेशन रुकी है, कहो कॉलोनी पूरी नष्ट कर दी, नहीं, कोई एक जरूर बन जाएगा कंप्लीमेंट्री कास्ट या या एडल्ट्स में से कोई ना कोई एक जरूर बन जाएगा। देखिए वुड सब्सटेंस पर इंसेक्टिसाइड्स जैसे बी एच सी, ठीक है, बी एच सी, एल्ड्रीन आदि का स्प्रे करके इन्हें टर, या इन्हें टर्मिट अटैक से बचाया जा सकता है। तो बी एच सी या एल्ड्रीन का आप स्प्रे कर देते हैं प्लांट्स के ऊपर, ठीक है, ये इंसेक्टिसाइड्स होते हैं, तो इससे आप टर्मिट को बचा सकते हैं, टर्मिट लगने से बचा सकते हैं। स्पेशली टर्मिट को नहीं बचा सकते, टर्मिट लगने से उस क्रॉप या प्लांट को बचा सकते हैं। नेक्स्ट वन देखिए लिखा हुआ है, किसी मोस्ट प्लेस पर पाई जाने वाली, जिसे किसी मॉइस्ट प्लेस पर पाई जाने वाली टर्मिट कॉलोनी को B H C zero point two percent solution, ठीक है, के यूज द्वारा कंप्लीट फॉर्म से नष्ट किया जा सकता है। अगर आप zero point two percent solution लेते हैं बी एच सी का, ठीक है, ये केमिकल है, ये केमिकल होता है, इसका अगर आप स्प्रे कर देते हैं उस कॉलोनी के ऊपर तो उसकी कंप्लीट जो कॉलोनी है वो नष्ट हो जाती है, उसके अंदर जितने भी टर्मिट पाए जा रहे हैं वो सारे के सारे नष्ट हो जाते हैं। तो बच्चों ये लेक्चर हमारा कंप्लीट होता है, ये लेक्चर हमारा कंप्लीट होता है टर्मिट के ऊपर। तो I hope termite से रिलेटेड आपके जितने भी डाउट होंगे या जो भी आपको लिखना है आपके एग्जाम में वो यहाँ पर कंप्लीट करा दिया गया है, पूरा यहाँ पर कवर कर दिया गया है। एक लॉन्ग क्वेश्चन आपका यहाँ पर बन सकता है टर्मिट के ऊपर, टर्मिट के बारे में एक्सप्लेन कीजिए, टर्मिट क्या होते हैं या टर्मिट्स क्या हैं, इनकी लाइफ साइकिल के बारे में समझाइए और इनके सोशल ऑर्गेनाइजेशन, तो एक अलग से ही क्वेश्चन बन जाता है। टर्मिट क्या है, इसकी लाइफ साइकिल क्लासिफिकेशन। अब टर्मिट क्या है, टर्मिट के बारे में बताने से पहले आपको क्लासिफिकेशन, उसके बारे में हैबिटेट बताना पड़ेगा, फिर लाइफ साइकिल बतानी पड़ेगी और इससे होने वाले डैमेज कंट्रोल को कैसे करेंगे, इससे होने वाले डैमेज कंट्रोल को कैसे प्रिवेंट करेंगे, इसके बारे में एक्सप्लेन कीजिए। चार से छः नंबर या आठ नंबर का क्वेश्चन हो सकता है आपके एग्जाम में ये, ठीक है, लॉन्ग क्वेश्चन बनेगा। तो चार साढ़े चार पेज में आपको ये लिखना होगा, पांच पेज में। तो पूरा मटेरियल मैंने यहाँ पर आपको प्रोवाइड कर दिया है, अच्छे से आप इसको पढ़ लीजिए। यहाँ से आपके शॉर्ट क्वेश्चन भी बनेंगे और मैं आपको बता दूं यहीं से आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी बनेंगे बहुत सारे। तो पूरे लेक्चर को आप बहुत ध्यान से देखिएगा मेरे बच्चे। पूरा लेक्चर जब आप बहुत अच्छे से देख लेंगे, अगर एक एक बार में लेक्चर समझ में नहीं आ रहा है आप एक बार नोट्स बना लीजिए, ठीक है, एक बार लेक्चर देखते देखते आप नोट्स बना लीजिए, फिर दोबारा इसी पूरे लेक्चर को आप रिवाइज कर लीजिए फास्ट ट्रैक पे। आप स्पीड जो है ना वीडियो की स्पीड बढ़ा सकते हैं, यूट्यूब में एक ऑप्शन होता है स्पीड बढ़ाने के लिए, तो स्पीड आप इंक्रीज करके वन एक्स पे या one one point two x पे आप देख सकते हो, पूरी वीडियो चल जाएगी, तो जो लिखा हुआ होगा वो पूरा दिमाग में आपके छप जाएगा बाय गॉड। और यहां से इस तरीके से जब आप स्टडी करेंगे ना, हमारी वीडियो को देख करके, हमारे नोट्स को बना करके, आप अगेन वीडियो को जब देखेंगे ना, तो दोबारा फिर आपको कभी भविष्य में पढ़ने की रिक्वायरमेंट नहीं होगी, ऐसा मेरा मानना है। क्योंकि बहुत ही डिटेल में, बहुत ही सरल शब्दों में यहाँ पर हर एक ऑर्गेनिज्म को हम आपके बीच में लेकर के आ रहे हैं, हर एक टॉपिक को हम आपके बीच में लेकर के आ रहे हैं। बस आपसे इतना ही अनुरोध है कि इसी लेक्चर को या जितने भी लेक्चर हमने डाले उन सभी को आप प्लीज जो भी आप लेक्चर देखें उनको शेयर जरूर करें, अपने दोस्तों तक जरूर पहुंचाएं, जिससे आपका तो फायदा हो ही रहा है, आपके दोस्तों का भी फायदा हो जाए। और उससे मेरा ये फायदा होगा कि मेरे द्वारा जो एक मुहिम छेड़ी गई है या मेरे द्वारा एक यहाँ पर बीएससी को एक बहुत हाई लेवल माना जाता था, ठीक है, अमाउंट के रूप में, कि कोई कोचिंग नहीं पढ़ाता है, सब पेड़ की झाड़ पर चढ़ जाते हैं, पैसा बहुत ज़्यादा होता है, तो उसको ख़त्म किया गया है। तो बहुत बहुत धन्यवाद बच्चों।